दोस्तो स्वागत करता है आप सभी का एक बार फिर से इवीस्तान यूट्यूब चैनल पर और आज हम आ चुका है याकुजा इलेक्ट्रिक वहिकल के सोडूं पर और आज हमारे साथ मौझूद है याकुजा कंपणी का रूबी इलेक्ट्रिक स्कूटर दोस्तो आपने इलेक् और फिर से आफ करना है तो एक बार फिर से ले जाने से आपका इलेक्रिक स्कूटर का प्राइस तो आप सौचेंगे काफी ज्यादा हो गालेकिन इस इलेक्ट्रिक स्कूटर को आप अंडर 50,000 रूपीज में खरीच सकता है तो इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में आपको कितना फीचर्स देखने को मिलता है क्या प्राइस होता है इस इलेक्ट्रिक स्कूटर का मोटर क्या यूज किया गया इस electric scooter में क्या battery का उसकिया गया, कितना range मिलेगा आपको, कितना speed मिलेगा आपको, पुरा details आपको आज के वीडियो में देखने को मिल जाएगा, तो वीडियो में बने रहा है, और अगर वीडियो पसंद आता है, तो एक like जरूर कर दे, क्योंकि आपका एक like हमें motivate करता है, आप तक ऐसा ही यूनिक वीडियो पहुंचाने का, यह अकुजा company का Ruby electric scooter, सबसे पहले आपको इस electric scooter का front look से अर कर लेते हैं, आप देख सकते हैं, front से यह Ruby electric scooter कुछ ऐसा दिखता है, इस electric scooter में आपको चार color option भी देखने को मिल जाएगा, चारो color option आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, सबसे पहले इस electric scooter का build quality भी आपको दिखा देते हैं, आप देख सकते हैं, इस electric scooter में totally fiber body का यूज़ किया गया है, front में आपको याकुज़ा का branding देखने को मिल जाएगा, और इसका model name Ruby जो है, वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, fiber quality का यूज़ किया गया, और fiber का जो quality है, वो भी आपको काफी मजबूत देखने को मिलता है, और यहाँ पे dual color tone यूज़ किया गया है, आप देख सकता है, एक तरफ है blue, एक तरफ है black, यहाँ पे एक तरफ green और एक तरफ black यूज़ किया गया है, ग्रे में भी आपको एक तरफ gray और एक तरफ black color देखने को मिल जाएगा, इसी के साथ में इस electric scooter के front wheel पे, आपको जो है drum brake देखने को मिल जाता है, इस electric scooter में जो mudguard का यूज़ किया गया है, वो mudguard भी आपको काफी मजबूत देखने को मिल जाता है, और front wheel पे आपको dual telescopic suspension देखने को मिल जाता है, और यहाँ पे आपको LED lights का यूज़ किया गया है, LED headlight का यूज़ किया गया है, आपको यहाँ पे दो light wheel देखने को मिल जाता है, इसी के साथ में उपर में आपको indicator light wheel electric scooter में देखने को मिल जाता है, तो front से यह electric scooter कुछ ऐसा दिखता है, आपको दिखा देता है, यह electric scooter back से का ऐसा दिखता है, आप कैसे बढ़ाना है वो भी मैं आपको बताऊंगा तो आप देख सकते हैं यहां पर बैक लाइट दिया गया और बैक इंडिकेटर यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा इसी के साथ में एक हाब मोटर का बीलडी से हम मोटर का यूज किया गया है 250 वाट का बीलडी से हम देखने को मिल जाता है इसी के साथ में आप देख सकते हैं यहां पर मोटर गाट का यूज किया गया और इसका जो मोटर गाट है वह भी थोड़ा सा मजबूत क्वालिटी का ही है मतलब कुछ धक्का बगड़ा कर लगता है तो इसके मोटर को यह बचा सकता है फ्रॉंट से ने एक रहाँ डी सिर्प्ड़ा साइड उससे पूरा डीटेश मैने शहार कर लिया आप देख लेगता है इस एलेक्रिक को मिलता है इस इलेक्रिक स्कूूटर के स्पूटर के सामने ले जाने से।शू अन हो जाता है यह जो हॉन का यूज किया गया यह भी काफी लाउड हॉन का यूज किया गया है इसी के साथ मैं आपको यहां पी इंडिकेटर देख देख देखो मिल जाता है इंडिकेटर में आपको दिखाऊंगा यहां पर हाज़र्ड का स्वीज यूज किया गया है तो हाज़र्ड ओन है इस electric scooter में, hazard को off करना है तो simply इसको off करने से आपका hazard light off हो जाता है, फिर जब आप किसी भी sight का indicator देंगे तो आप देख सकते है इस electric scooter में indicator जल रहा है तो फिर मैं इस indicator को off कर देता हूँ यहाँ पर आपको head light on off का switch भी दिया गए आप यहाँ से आपके electric scooter के head light को on off कर सकते हैं यहाँ पर DRL का use किया गए, आप उस DRL को भी on कर सकते हैं जो की DRL नहीं है, यहाँ पर halogen lamp का use किया गए चूटा सा इसको आप on कर सकते हैं आप head light को on कर सकते हैं, यहाँ पर head light का switch भी दिया गए आप यहाँ से आपके head light को भी on कर सकते हैं और यहां पर आपर डीपर का सुइच दिया गया तो इसके आपको लो भीम भी कर सकता है इसके साथ में इस एलेक्ट्रिक स्कूटर में आपको चार्जिंग पोर्ट भी देखने को मिल जाता है आप यहां से आपके किसी भी मॉबाइल वगरा को इजी ली चार्ज पे लगा कर आपके मॉबाइल को यहां पर पॉकेट भी दिया गया यहां पर डख सकते हैं तो आपका मॉबाइल भी इस एलेक्ट्रिक स्कूटर के माध्यम से चार्जिंग साथ में इस एलेक्ट्रिक स्कू सकma सकने के लेक्रिक स्कूटर काुटिल गुमाने से आपका इलेक्रिक स्कूटर फॉर्टीफ़ किलोमीटर पर आवर का स्पीट से अगे जा रहा है थर्ड मोढ को सब्स Kendall पर ब। पे भी के अब्ल स्कूट के थ्रॉटिल घूमाने साथ आपके छूटिटर! 49 km प़ आवर का स्पीड से आगे जा रहा है इसी के साथ में आपको यहां पर बैटरी इंडिकेटर भी देखने को मिल जाईगा यहां पर स्पीड invasive देखने को मिल जाएगा यहां यह पर सिंप्ली समोट करके अगर हम इलन्म स्कूटर तो आपका ऐलेक्रिक स्कूटर शिक्षेग लिगए जो encontrar concerns 20 कि अपको दिखा देता हूँ तो मैंने आपको दिखाए यह के यह फिर सटे जीगा तरह कोस्योल पेड़र्ड को स्लय सबीखने की टांट सिंप्ली रिवर्स के स्वीच को प्रेस करके फॉटेल को गुमाने से आपका इलेक्ट्रिक स्कूटर जो है रिवर्स मोट पे जाता है इसका टॉप स्पीड आपको 16 किलो मीटर पर आवर का देखने को मिल जाता है इसके साथ में इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में आपको दोनों स्कूटर जो है ओफ हो गया यहां पर डिमोट का यूज क्या आप इसको अचलिक का सकते हैं लॉक कर सकते हैं इसके साथ आप इस रिमोट के माद्यम सकते हिरे स्कूटर को पयसे ओफ करना है है simply इसको प्रेस करने से आपको electric scooter जॊ है वो आफ имиडिरे कि स्कूटर को लॉका भी कर सकते हैि क्या है क्या से लॉक कर करना एतो इस switch कोμαश करने से आपका electric स्कूटर को डॉप अब म données को ऑगे już फुच पर को अनलॉक हो जाता है तो फिर आप अपकी श्कूटर को लेकर अन ही जना आप और यहां आपको आपके बारत है यहां से इसीली कारी करपा हूगे यहां Państ पर दो साइब आपको दो पोहेकट प्रणी को मिर जाता है यहां पर एन चार्जिंग का USB port देखने को मिल जाते हैं, आपके मोबाइल को लगा के यहां पर रखके चार्ज कर सकते हैं, आपके कुछ समान वगएरा है, तो वो भी आप यहां पर कर सकते हैं, लेक स्पेस भी काफी बढ़िया है, आप फैर रखने के साथ-साथ भी आपके समान वगएरा है good quality काई, फल्ब्रस में बड़ल स्ट्न झेहां पर要घए है, तो मैं chi je electric scooter का पुरा डीटेल सकेख वाष भी सहयार कर चूंगा, लेक स्कोर सीक्टर कैसे चार्ज करते हैं मैं उख वह भी आपको दिखा दूंगा, तो इस electric scooter के softly आपको उप कर 입니다 करने के लिए, सबसे फहले यहां से आपको पूरे बैक साइट को खोल की आपके अलेक्रिक स्कूटर के बैटरी को रिमूब करना पड़ेगा तो इसे अगर आप अपने नजदी की service center में ले जाता है तो वो लोग easily इसको remove कर देंगे तो इसी के साथ में इस electric scooter में आपको यह charger भी देखने को मिल जाता है जिस charger के माध्यम से आप इस electric scooter को easily charge भी कर सकते हो इसका charging port भी मैं आपको दिखा दूँगा इसके साथ में the electric scooter में आपको इया मैट भी देखने को मिल जाता है इस मैट के माध्यम से Essa आपको यह अधन के माध्यम से आपके electric scooter को व्यटकर सकते हो और आपका electric scooter का बैटरी कंट्रोलर वागरा में कोई सोब सर्किट वागरा नहीं आएगा तो मैं इस eli स्कूटर के mcb को आउन कर देता हूं अब इस इलेक्ट्रिक स्कूटर का चारजिंग में आपको दिखा देतु मैं आपको यह एपने पे चार्जिंग पोर्ट देखने को मिल जाता है यहां से आप के लेक्रीचुटर में आपको पर जांद बीमें आपको पे रिंदी प्रसेंग चार्ज़ करें में आपको ड् Wyoming बैटरी का युज़ किया कि इसलिए चारजिंग टाइम थोड़ा सा ज्यादा है अगर आप इस इलेक्ट्रिक स्कूटर को लिथियम बैटरी के साथ में पर्चेस करते हो तो आपका चारजिंग टाइम बहुत ही कम हो जाएगा लुक वाइस काफी सांदार इलेक्ट्रिक स्कूटर है बुल्ट क्वालिटी वाइस भी काफी सांदार इलेक्ट्रिक स्कूटर है और इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में आपको काफी बढ़िया फीचर बगरा भी देखने को मिल जाता है दोस्तों इस इलेक्ट्रिक स्कूटर का details तो मैंने आपके साथ में share कर दिया है लेकिन इस electric scooter में आपको कितना warranty देखने को मिलता है वो भी बहुत important है लेकिन electric scooter में आपको जो है late acid battery देखने को मिल जाता है जो कि 60 volt 30 amp का late acid battery का use किया गया तो इस electric scooter में आपको उस battery pack से 70 km का range भी देखने को मिल जाता है इस electric scooter का जो बैटरी यूस किया गया है इसी के साथ में इस electric scooter में आपको जो है BLDC हम मोटर देखने को मिल जाता है इसी के साथ में इस electric scooter में आपको जो charger देखने को मिल जाता है इस charger में या फिर इस electric scooter में जो controller का यूस किया गया पूरे सब कुछ में आपको एक साल की वारेंटी देखने को मिल जाता है, लेकिन इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में एक और फीचर भी देखने को मिल जाता है, इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में जो BLDC हम मोटर का युश किया गए, इस इलेक्ट्रिक स्कूटर के मोटर के वारेंटी को आप increase भी कर सकता है कैसे increase करना है आपको इस electric scooter का जो price है उसके साथ में one thousand rupees अगर आप extra pay करेंगे तो इस electric scooter के motor का warranty आपको एक साल ज्यादा मिलेगा अगर आप 2,000 rupees ज्यादा पे करेंगे तो आपको 2 साल warranty ज्यादा मिलेगा तो इस electric scooter का प्राइस भी आप जानना चाहते हैं इस इलेक्ट्रिक स्कूटर का क्या प्राइस है मैंने आपको सुरू में बता यह इलेक्ट्रिक स्कूटर आपको अंडर 50,000 रूपीज में देखने को मिल जाता है तो इसका प्राइस मैं आपको बता देता हूं इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में याकुजा के रूबी इलेक्ट्रिक स्कूटर में आपको 46,000 का प्राइस देखने को मिलेगा 100 रूम प्राइस और अन रोड प्राइस पूरा सेम है क्योंकि इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में आपको किसी भी तरह का रेजिस्ट्रेशन देखने को मिलने ही मिलेगा और अगर अब इस electric scooter के price के साथ में और 2000 रूपीज एक्स्टा एड करते हैं तो इस electric scooter के motor में भी आपको total 3 वारेंटी देखने को मिल जाता है तो यह रहा इस electric scooter का पूरा details इसी के साथ में आप इस electric scooter को कहा से purchase कर सकते हैं यह भी important है आप इस electric scooter को अगर West Bengal में है या फिर हाउरा में है या पर वाउज बेंग पर किसी भी जीलम है तो इस electric scooter को आप easily yakuza electric scooter के showroom अंदुल रोड में आके purchase कर सकता है इस electric scooter के showroom का address, google map का location और contact number पूरा details आपको आपके screen पर देखने को मिल जाएगा इसी के साथ में this electric scooter का पूरा details आपको हमारे description box में भी देखने को मिल जाएगा, showroom का contact number भी देखने को मिल जाएगा, और showroom का Google में आपका address भी देखने को मिल जाएगा, तो बहुत easily आप इनसे contact करके, Yakuza का Ruby electric scooter जो है purchase कर सकते हैं, इस electric scooter का पूरा details और आप कहां से purchase कर सकते हैं, वो भी मैंने आपको बता दिया, लेकिन अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, तो एक like जरूर कर दीजिया, क्योंकि आपका एक like हमें motivate करता है, आप तक ऐसे ही interesting video पहुँचाने का, और अगर इस वीडियो को आप share करना चाते हैं, तो जो लोग under 50,000 का electric scooter purchase करना चाते हैं, under 60,000 का electric scooter purchase करना चाते हैं, तो आप उन लोगों के साथ में share भी कर सकते हैं, और आपका कुछ opinion अगर है याकुजा company के उपर, रूबी electric scooter के उपर, तो वो भी आप हमें comment कर सकते हैं, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, तो चैनल को subscribe जरूर कर लिजेगा, क्योंकि ऐसे ही electric vehicles related detailed video, आपको सिर्फ EV स्थान YouTube चैनल पे देखने को मिल जाते हैं,